आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही yummy tasty and delicious recipe जिसका नाम है shahi paneer. Shahi paneer बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और इसे हम घर पर ही रेस्टोरेंट स्टाइल बना सकते हैं। जैसे रेस्टोरेंट में हमें मिलता है, बिल्कुल ऐसे ही हम इसको घर पे बना सकते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं soni, मेरे YouTube channel Soni food style में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहले ही पहुंच जाए। अब मैंने shahi paneer बनाने के लिए यहाँ मैंने एक पैन लिया है, उसमें दो बड़े चम्मच घी ले लिए हैं। आप तेल या बटर भी ले सकते हैं। और तीन बड़े साइज़ के मैंने यहाँ टमाटर लिए हैं जिसको मोटा मोटा कट कर लिया है। दो मैंने यहाँ प्याज लिए हैं, इसको भी मैंने मोटा मोटा कट करके ही लिया है। चलिए डाल देते हैं। अब मैंने यहाँ कुछ खड़े मसाले लिए हैं। तेज़पत्ता, दो से तीन मैंने यहाँ इलायची ली है, दालचीनी का टुकड़ा लिया है, एक छोटा चम्मच मैंने यहाँ जीरा लिया है, कुछ मैंने यहाँ काली मिर्च ली है और दो से तीन मैंने यहाँ लौंग ले ली हैं। दस से बारह मैंने काजू लिए हैं, दस से बारह ही मैंने यहाँ बादाम लिए हैं, इसको भी डाल लेते हैं। दो मैंने यहाँ कटी हुई हरी मिर्च ली है और तीन से चार मैंने लहसुन की कलियाँ ली हैं, इसे भी डाल देंगे। shahi paneer की जो हमारी प्यूरी बनेगी उसको हमें घी में या तेल में भूनना नहीं है, उसको हमें पानी में एक से दो चम्मच हमने घी डालना है और फिर पानी में हम इसको पकाएंगे। एक छोटी चम्मच मैंने यहाँ लाल मिर्च पाउडर ली है, चलिए इसे भी हम अच्छे से मिला देंगे। अब मैंने यहाँ करीब करीब एक कप पानी लिया है और एक छोटी चम्मच मैं यहाँ नमक ले लूँगी। नमक भी डाल देंगे इसमें, जिससे हमारे टमाटर बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाएंगे। और इसे हमें ढक कर पाँच मिनट के लिए अच्छे से पका लेना है और गैस की फ्लेम को हमें मीडियम रखना है। तो चलिए इसे ढककर हम पका लेते हैं। पाँच मिनट बाद चेक करेंगे। देखिए टमाटर पहले से सॉफ्ट हो गए हैं और काजू भी अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम गैस की फ्लेम को बंद करके इसको ठंडा कर लेंगे और इसकी हम प्यूरी बना लेंगे। और जो हमने खड़े मसाले डाले हैं उसको हम प्यूरी बनाने से पहले ही निकाल लेंगे। देखिए ये अच्छे से ठंडा हो गया है। अब हम इसमें तीन बड़े चम्मच दही डाल लेंगे। यहाँ मैंने तीन बड़े चम्मच दही ली है। उसको हम जब प्यूरी बनाएंगे तो उसमें ही हमें डालना है, जिससे प्यूरी भी स्मूथ बनेगी और दही के फटने के चांस भी कम होंगे।
देखिए, यहाँ मैंने प्यूरी बना ली है और इसको अच्छे से छान लिया है। बहुत ही स्मूथ हमारी प्यूरी बनी है। अब मैंने यहाँ एक पैन लिया है, उसमें एक बड़ा चम्मच मैं यहाँ बटर लूँगी। आप घी भी ले सकते हैं या ऑयल भी ले सकते हैं। चलो घी को हम पिघला लेंगे, सॉरी बटर को बटर को अच्छे से पिघला लेंगे। बटर अच्छे से पिघल गया है। अब मैं यहाँ एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी ले लूँगी, ये भी डाल लेते हैं। और एक चम्मच मैंने यहाँ कश्मीरी लाल मिर्च ली है। लाल मिर्च मैंने पहले भी डाली है, अगर आपको कम तीखा पसंद है तो आप कम डाल सकते हैं। कश्मीरी लाल मिर्च वैसे ज़्यादा तीखी नहीं होती है। इसको भी मिला लेंगे। अब मैंने ये एक चम्मच यहाँ अदरक का पेस्ट लिया है। लहसुन की कलियाँ मैंने पहले ही डाल ली थी, इसे भी भून लेंगे। और यहाँ मैंने थोड़े धनिए के डंठल जो होते हैं वो मैंने बारीक कट करके ले लिए हैं। इससे हमारी gravy में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। इसे भी भून लेंगे। अब हम तुरंत इसमें अपनी जो हमने प्यूरी बनाई थी उसको डाल लेंगे और अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। देखिए, कश्मीरी लाल मिर्च डालने से इसमें बहुत ही प्यारा कलर आया है। अब हम इसमें मसाले ऐड कर लेंगे। यहाँ मैंने एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच मैंने यहाँ गरम मसाला लिया है, एक छोटी चम्मच ही मैंने यहाँ नमक लिया है। चलिए मसाले हम डाल लेते हैं। गरम मसाला हम बिल्कुल बाद में ऐड करेंगे। नमक हमने पहले भी डाला है तो आप अपने स्वाद के अनुसार नमक ले सकते हैं। चलिए मसाले भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसको एक से दो मिनट हमें अच्छे से चलाना है और ढक कर इसको हमने पाँच मिनट के लिए अच्छे से पका लेना है, जिससे मसाले भी हमारे अच्छे से पक जाएंगे। पाँच मिनट बाद चेक करेंगे। देखिए हमारी gravy बहुत ही अच्छी बनी है और इसका कलर भी बहुत ही प्यारा आया है। चलिए अब मैंने यहाँ तीन चौथाई कप फ्रेश क्रीम ली है। आप जो घर में मलाई होती है आप वो भी ले सकते हैं या shahi paneer में आप मावा भी डाल सकते हैं। तो चलिए मलाई को भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मलाई डालने से इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा, लेकिन जैसे जैसे मलाई पकेगी तो इसका कलर पहले जैसा ही हो जाएगा। तो चलिए इसको भी हम ढककर पाँच मिनट के लिए पका लेते हैं।
पाँच मिनट के बाद चेक करेंगे। देखिए हमारी gravy पहले से बहुत गाढ़ी हो गई है और इसका कलर भी थोड़ा सा चेंज हो गया है। अब हम इसमें गरम मसाला ऐड करेंगे। चलिए डाल लेते हैं। और एक छोटी चम्मच मैंने यहाँ कसूरी मेथी ली है, जिसको तवे पर भून लिया है और उसको क्रश कर लिया है। इसमें कसूरी मेथी से हमारी gravy में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आ जाएगा। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मैंने यहाँ 250 ग्राम paneer लिया है। ये paneer मैंने घर पर ही बनाया है। घर पर paneer कैसे बनाते हैं उसकी रेसिपी मैंने पहले आपके साथ शेयर की है। अगर आपको वो रेसिपी देखनी है तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां जाके चेक कर सकते हैं। paneer डालने के बाद हमें इसको ज़्यादा नहीं चलाना है, नहीं तो paneer टूट सकता है। इसको हम ढककर पाँच मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे, जिससे paneer में हमारे सारे मसालों का फ्लेवर अच्छे से चला जाएगा। अब paneer बनकर तैयार है। इसमें थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और इसको गैस को हम बंद कर देंगे। देखिए बहुत ही अच्छा हमारा shahi paneer बनकर तैयार हुआ है, बिल्कुल जैसे restaurant में बनाते हैं बिल्कुल वैसा ही। आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस प्लीज़ मेरे साथ शेयर कीजिए। आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताइए। और अगर मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहले ही पहुंच जाए। तो मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। Bye bye friends.